ही नमस्कार दोस्ते लिगबर फिर से आप सभी लोग का हमारी यूट्यूब चलोशन अफ टेक में बहुत-बहुत सवागत है दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी लोग को ऐसे पांच अप्लिकेशन के बारें बताना हो जो कि बहुत ही आदा कमाल के और आपको यह पांच बारें जानना चाहते हैं तक हमारी इस वीडियो को एंड तक चरूर देखिएगा हमारे पहले अप्लिकेशन का नाम है टेस्ट में दोस्तों यह एप्लिकेशन अप्लिकेशन मेरे उन दोस्तों के लिए काम आ सकता है जो कि नए मुवाइल खरीदने से ज्यादा पुराना ले सकते हैं या फिर पता लगा सकते हैं यहाँ पे आप टोटली डिवाइस का जो फोन है उसके एक एक चीज को चेक कर सकते हैं वो प्रॉपर वे में वर्क कर रहे है या नहीं कर रहे है कुछ इस तरीके से आप स्क्रिन चेक कर सकते हैं जो इसका sensor है, sensor चेक कर सकते हैं, इसका compass काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, वो चेक कर सकते हैं, wifi connectivity काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, data network, sim network काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इस type की चीज़ जो आप यहां से set चेक कर सकते हैं, hardware की बात करें तो fingerprint काम कर रहा है या नहीं कर रहा या फिर इसकी speed कितनी है सुगाई यह सारी चीज़ जो है आप यहाँ पर इस application के according एक report की टॉर पर ले सकते हैं यह आपको fully बता देगा कि आपके phone की मतलब performance है 100 में से कितने percent है और इस phone का क्या खराब है क्या सही है यह सारी चीज़ जो है यह application हमें बता देगा सुगाई अगर आप पुराना mobile खरीदते हैं एक बार इस application को जरूर try करें अपने ही phone में try करके देख लिए इसकी report सही होती है दोस्तों मारे अगले application का नाम है world around me basically आप इससे करके सकते हैं अपने आसपास के जगाओं को है easily ढूंड सकते हैं मतलब कि आपके आसपास खाने की जगा कहा है ATM कहा है bank कहा है या फिर petrol pump कहा है जैसे आप इस application को on करेंगे आपके समने बहुत सारे interface आएंगे और आपको जो भी search करना है उस पर आप click करके जो है अपने eyes के सामने phone को रख लीजे और फिर मतलब camera जो उसको automatically open हो जागा और उससे आप इधर उधर slide करिए जिदर उधर जो है आपको area दिखाना है वो आप camera आपके सामने दिखा जिए और यहाँ पर देख लीजे आपके आसपास जो भी चीज़ जैसे state bank of ATM मेरे से 600 कुछ km दूर है 1.2 km दूर है इस तरह से आप जो है यहाँ पर इससे पता लगा सकते कि कोई वो चीज जिसे जहाँ पर आपको जाना है वो आपसे कितना दूर है जै दोस्तों हमारे अगले अप्लिकेशन का नाम है सौंग ली जो गाना सुनना बहुत ही यादा पसंद करते हैं चाहे वो नए गाने हो पुराने गाने हो भुजबूरी गाने हो या फिर हडियान भी गाने हो आपके लिए कोई सा भी गाना इसली ढूंड देगा जिया दोस्तो अब देखिए सपना के गाने आ गया और आप सिंपली इसे प्ले भी कर सकते प्ले के बटन पर टैप करके या फिर डाउनलोड का जो एक असाइन दिख रहा है वहां पर यो भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि डिरेक्ली आपको यूट्यूब की वीडियो प्ले करके दिखा द जो कि बहुत पुराना है चांद के पार चलो सब्सटों अगले अप्लिकेशन का नाम है स्पेस अब बैसे के लिए करता क्या है अगर आप किसी अप्लिकेशन को इंस्टॉल नहीं रखना चाते या फिर आप उसे करना करना करणि अभी नहीं करते कुछ दिनों बात ना जात यह application आपके लिए बहुत दी कमाल किया विकाज यह सारे application को compress कर देती है और उसके size को 40 MB से 4 MB की कर देती है ऐसा इस app का कहना है यहाँ पर आपको करने कहा है सिर्फ scan पर click करके जैसे scan कर लेगा यह आपके सामने बहुत सारे इसनों आप जो है select कर ले है कि बड़ी file जो है वो छोटी file में तकदिल हो जाती like 20 MB की जो file है वो 2 MB की हो जाएगी 3 MB की हो जाएगी और guys यह सारे application जो है compress हो जाएगी एक बात आप ध्यान रखेगा compress process चलते वक्त आपका जो है application का data भी जा सकता है यहाँ पर आप camera या फिर अलग जो जिसका data आपके काम का उस application को select मत करिएगा और guys यहाँ पर जो application है वो सारे files को compress कर देता है और simply आप यहाँ पर देख लिजे मेरे 500 MB जो इसने free कर दिया है 14 apps को compress करके यहाँ पर मुझे इस application को uninstall भी नहीं करना पड़ा और उसका जो data जो वो consume करता है वो भी खतम होगी और guys बात है मैं इसे uncompress भी कर सकता हूँ तो guys कुछ इस प्रवार की application है जो कि बहुत ही ज़्यादा कमाल की है हमारे last application का डाम है app browser ज्यादर तो इस application की मदद से जो आप बहुत सारे application को इस application के अंदर use कर पाएंगे जैसे कि अगर आप news की बात करें तो आज तक के application आपने जैसे इस पर click किया और यहाँ पर आज तक application जो है open हो गया इसका सारा interface same to same आज तक application के जैसा ही है और guys यहाँ पर flip card के बात पर तो मैंने flip card पर जैसे click किया तो guys यहाँ पर simply flip card का application open हो गया और guys actually यह application मैंने अपने phone में install नहीं कर रखा यह application जो है facebook मैंने click किया तो facebook यहाँ पर open हो गया facebook मैंने अपने phone में install नहीं कर रखा तो simply guys यहाँ से आप किसी भी application को use कर सकते है बिना उसे install के वे और guys same to same आपको interface application ही जैसा दिखेगा और आपको लगेगा कि हम application ही use कर रहे है जैसे pizzaherd की बाट कर तो guys यहाँ पर आप देख लिए pizzaherd जो है यहाँ पर pizzaherd की application application जो है open हो गई है बट मैंने इसके application को download नहीं किया बस इस app browser application की मदल से आप हजारो application को जो है यहाँ पर browse कर सकते हैं और guys यहाँ पर simply same to same बिल्कुल application जैसा interface ही आपको देखने को मिल जाएक और ऐसा लगा कि आप किसी एक application को ही use कर रहे तो guys यह पांच application जो मैंने आपको बताई सब्सक्राइब कोई भी application आपको अगर अच्छा लगा आपको हमारी यह वीडियो कर आपको हमारी यह वीडियो पसंदे तो प्लीस हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए का शेयर कर जो गाइस सब्सक्राइब कर नम दो